राज हम आपको बताने वाले हैं पॉपलर सिरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है की कहानी क्या चल रहा है शो में और आगे सिरियल की कहानी लेगी कौन सा नहीं हमोग जिया शो का अपकमिंग ट्विस्ट काफी मज़दार होने वाला है जहां आप देखते हैं कि अभीरा आखिर करने लग जाते हैं शो में जहां रोहित पुरोहित सम्रद्धिशुकला और गर्विता साथवानी के बीज का लव ट्रैंगल लोगों को खोग पसंद आ रहा है वहीं शो के लेटेस्ट एपिसोड में जहां आप देखते हैं कि पॉद्दार को अर्मान और अभीरा की एक साल अभीरा की देखबाल करेंगे और उसे अपने पैरों पर खड़ा करेंगे और इस वाद के कारण ही वह अभीरा को पॉद्दार हाउस में लेकर आया वही अभीरा सब कुछ सुनती है और पॉद्दार हाउस हमेशा के लिए छोड़ने का फैसला करती है वह अर्मान को काफी खरी ख़टी सुनाती है और कहती है कि वह उसे जिम्मेदारियों से मुक्त कर रही है अभीरा अपना बैग ले पुद्दार हाउस से बाहर चले जाती है और अभीरा के घर से बाहर निकलते ही दादी साथ दरवाजा बंद कर लेती है वही शो में आगे और भी ट्विस्ट आ आने वाले हैं जहाब देखते हैं कि घर छोडने के बाद अभीरा को काफी परिशानी होने शुरू हो जाती है घर छोडने के बाद अभीरा को हर चीज अकेले ही करना पड़ता है वह इसके आगे हम देखते हैं कि अगले तीन महीने तक हॉस्टल में रहने का फैसला करती है और फिर से मसूरी चली जाती है। रास्ते में अभीरा का सामना कच गंड़ों से होता है जो उसे काफी परिशान करने लग जाते हैं। यह देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि क्या ऐसे में अर्मान अपनी पत्नी को बचाने आएगा। वही से बेच मनेश को भी अभीरा की चिंता सताती है और उसे ऐसा महसूस होता है कि कहीं अभीरा किसी मुसीवत में तो नहीं है। अब आगे यह देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि पुद्दार हाउस से अलग होने के बाद अब अभीरा को और कौनकम सी परिशानियों का सामना करना पड़ता है। और अभीरा इन सब का सामना कैसे करती हैं। So wait and watch for a coming twist and turns in Syria, यह रिष्टा क्या कहलाता है।